पतनी की काम्याबी में पती का हाथ होना आपने सूरी वंशुम फिल्म तो देखी होगी इस फिल्म में आपने देखा होगा किस तरीके से आमिताब बच्चन अपनी बीवी को कलक्टर बनाता है और उसके साथ साए की तरह चलता हुआ नजराता है क्या ऐसा सिर्फ फिल्मों मे होता है या हकीकत में होता है क्या पती अपनी पत्नी को आगे बड़ाने में मदद करते हैं और मदद तो करते ही हैं साथ साए की तरह उनके पीछे पीछे भी रहते हैं चलिए एक कहावत है जब सईयां भाय कोतवाल तो डर काहे का कुछ ऐसा ही मामला राजस्थान से सामने आया है हाला कि इस कहानी में सईयां कोतवाल तो नहीं लेकिन अपनी पत्नी का रखवाला जरूर बन गया है नमश्कार मैं हूँ आपके साथ स्वाति सिंग और आप देख रहे हैं इंडिया नियूज बहुत छे खबर यह है कि देश में सबसे कम उम्र की सांसत संजना जातव एक बार फिर लाइंग अपने हस्बेंड के चलती चर्चा में बनी हुई है शुरुआत में मैंने आपसे कहा कि क्या पती आज के वक्त में जैसे की रील लाइफ में हम देखते हैं कि पतनी के साथ साए की तरह चलते हुए नजर आते हैं क्या आज की हकीकत में भी, रियल लाइफ में भी क्या पती अपनी पत्नी के साथ साय की तरह चलते हैं आपको बता दे संजना जाटव ने अपने कॉंस्टिबिल पती को ही अपना PSO बनाया है तो मामला जरा हटकर हो गया है आपको बताते चले कि अभी तीन हफ़ते पहले सांसद संजना जाटव ने अपने पती को अपना PSO बनाने की सिपारिश राजस्थान पुलिस से कुए जानकारी के मताबिक संजना ने कॉंस्टिबिल पती कप्तान सिंग को पर्सनल सिक्योरिटी ओफिसर PSO बनाने का अनुरोध किया था जुसके बाद अलवर जिले के SP आनंद शर्मा ने इसके आदेश जारी कर दिये थी राजस्थान में सबसे युवा सांसद है संजना जाटव एकदम सुशील संजना जाचव अपनी व्यवार को शल्ता के चलते पूरे जिले की देखवाल का जिम्बा समाने संजना ने कॉंग्रेस के चिकेट पर चुनाव गड़ा पबलिक को उनका देशी अंदाज और सेवा करने का भाव इतना पसंद आया कि वो पहले ही आटेंप्ट में सीधे संसद पहुँच देगी अब आप सोच रहे होंगे कि इसमें नई बात क्या है चुकि यह पहली बार संसद बनी है यह तो नई बात है अब दूसरी नई बात यह है कि राजस्थान पुलिस ने इनके सिपाही पती ही इनकी सुरक्षा में तैनाद कर दिया है अब सवाल यह भी आता है क्या पती को खड़े हैं एक मैं नीगों भी होती है क्या वो कभी नहीं आई या फिर कहते हैं कि अगर पत्नी-पती से आगे पहुच जाए तो एक सर का डर्द बन जाता है क्या ये सर का डर्द कभी उन्हें नहीं हुआ आपको पता दे राजिस्थान की कॉंग्रेस की भरतपुर सांसद सन्दना जातब चुनाग जीतने के बाद काफी सुर्खियों में रही है अब बात कप्तान सिंग की जाए तो उनके बारे में जो कहा जाए वो कम है संजना सबको बड़े गर्व से बताती हैं कि वो उनके पती है उनकी ताकत है पहले भी साथ रहते थे अब भी साथ रहते हैं संजना जाचक कि शादी 2016 में अलवर जिले की कछुमबर विधानसबा छेतर में गाउ समूची निवासी कप्तान सिंग से हुई थी तब कप्तान सिंग राजस्थान पुलिस में कॉंस्टिबिल के पदपर अलवर के थाना गाजी थाने में तैनात थे पतनी का PSO बनने के बाद उनके पती कप्तान का कहना है कि मेरे साथ रहने से उनका मनोबल और हिम्मत बढ़ती है संजना जाटव के अचारा वर्ष की आयू में कप्तान सिंग के साथ शादी भी थी बताया जाता है कि सांजना जाटव की राजनीती में एंट्री करवाने के पीछे उनके पती कप्तान सिंग और उनके ससुर हरबजन सिंग का हाथ है उन्होंने ही संजना को राजनीती में आगे बढ़ने के लिए मोटिवेज किया सांसत बनने के बाद अब संजना ने अपने पती कप्तान सिंग को अपना PSO सुरक्षा दिकारी बनाया है इधर सांसत का चुनाव जीतने के बाद संजना ने अपनी सफलता कश्रे पतिकप्तान सिंग और ससुर हरबजन सिंग को दिया है संजना का कहना है कि दोनों ने ही मुझे आगे बढ़ने की प्रेणा दी और मेरे साथ दिया सांसल संजना कहती है कि मेरे पती मेरी ताकत है अब ड्यूटी के दौरान भी मेरे साथ रहेंगे उन्होंने कहा है कि मेरे पती के साथ रहने में हम दोनों सहज महसूस करेंगे उन्होंने कहा है कि सांसल बनने के बाद काम बड़ा है लेकिन मैं आज भी वहती हूँ मेरा वैवार में कोई अंतर नहीं आया है सांसर संजना ने अपनी राजनितिक जीवन की शुरुआद वाट पालशत का चुनाव जीत कर लिए इस दुरान वर्ष 2021 में संजना के बड़े ससुर कमल सिंग जो सरपंच रहे चुके हैं उन्होंने अपनी बहु को चुनाव लड़ाने के लिए प्रेरितिया इसके बाद संजना ने अलवर के वाट नंबर 29 से चुनाव लड़ा और जीत हासिल इसमें उसके परिवार आपको बता दे जुस तरीके से उनके पती और ससुर ने पूरा साथ देते हुए चुनाव है उन्होंने कॉंग्रेस के देखर चसिन पाइलेट का सबसे कम आयू को इस तरीके से रिकॉर्ड तोड़ा है और लोगों के बीच अपनी पहचान बनाई है संजना जाचब एक बार फिर सियासत की सुर्खियों में बनी हुई है और संजना अकीली ऐसी सांसद है जो कि साफ पिर कैसी नजर आती है यह संजना जाटव और उनके पती साफ तोर पर दरशाते हैं ऐसी तमाम जानकारी के लिए लगतार हमारे साथ बने रहें और देखते रहें जानियों सब्सक्राइब